तो आज हम बनाएँगे पुराने गर्म पजामा से इनर समीज़ और बहुत ही अच्छी बनती है। इसमें कोई भी हम एक्स्ट्रा कपड़ा लगा के गले में या आर्म होल में नहीं लगाएँगे। और ये जो पजामा है ये रेडीमेड है जो कि पहनने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो इसका जो है हम फिर इनर बना लेंगे। तो पहले मैं देखिए इसको यहाँ से कट कर रही हूँ। देखिए इस तरह से इसको कट करना है ध्यान से, क्योंकि इसमें इंटरलॉक जो है हो रखी है। तो ध्यान से इसको कट करेंगे। ये वाला जो फैब्रिक होता है पजामा का, गर्म पजामा का, तो ये स्ट्रेचेबल होता है। तो इसकी इनर जो है ना बहुत ही अच्छी बनती है और बहुत आसान है इसको बनाना। अब देखिए अब यहाँ से हम इसका जो इलास्टिक है वो इसको निकाल देंगे। ये भी हम ध्यान से निकालेंगे। तो इलास्टिक भी देखिए मैंने इसका जो है निकाल लिया है। अब इसमें ये मियानी जो लगी हुई है इसको भी हमने साइड में कर देना है, क्योंकि ये भी हमारा यहाँ पे कोई काम का नहीं है। तो अब ये सिंपल सा कपड़ा मैंने ले लिया है, इसको डबल फोल्ड देखिए ऐसे मैंने कर रख लिया है। और लंबाई जितनी समीज़ की आपको लेनी है उतनी ले लेनी है। और इलास्टिक वाली साइड से मैं इसमें रख रही हूँ तीरा। तो तीरा मैं रख रही हूँ इसमें पौने सात, सात इंच से थोड़ा सा कम, क्योंकि समीज़ में तीरा जो है कम रखा जाता है। और आर्म होल ले रही हूँ मैं इसमें साढ़े सात इंच का या आठ इंच का भी ले रही हूँ, साढ़े सात में ले रही हूँ क्योंकि ये जो समीज़ मैं बना रही हूँ ये डबल एक्सल साइज़ की बना रही हूँ। अब इसमें कोई भी फिटिंग विटिंग हमें कुछ नहीं देनी है, सिंपल आर्म होल की गुलाई देनी है और तीरे से थोड़ी सी हल्की सी जो है तिरछी कटिंग देनी है। कुछ भी इसमें फिटिंग की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इस पजामा का जो फैब्रिक है वो स्ट्रेचेबल है, तो इसमें कुछ भी फिटिंग देने की हमें कोई भी ज़रूरत नहीं है। और ये भी बात है कि अगर आप एक्सेल साइज़ का पजामा कट कर रहे हो तो उसकी जो इनर बनेगी वो भी एक्सेल ही बनेगी, और डबल एक्सेल साइज़ का पजामा अगर आप कट कर रहे हो तो उसका जो इनर है वो डबल एक्सेल साइज़ तक बन जाएगी। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे नेक डिज़ाइन हम कट कर लेंगे। तीन इंच मैंने चौड़ाई रखी, नीचे को जो है लंबाई मैं ले रही हूँ छः इंच, दोनों का बराबर ही हमने जो है नेक कट करना है, आगे का भी और पीछे का भी, क्योंकि समीज़ में दोनों का जो है सेम ही होता है। तो सिंपल देखिए इस तरह से हमने ये नेक डिज़ाइन कट कर लिया, दोनों का बराबर कट किया है और बस कटिंग जो है हमारी इनर की देखिए हो गई। अब इस तरह से हम इसको रखेंगे, सीधी साइड है। अब दूसरे वाला का भी सीधी साइड हमने लेनी है और इसके तीरे में हमने पहले सिलाइयाँ सिंपल ऐसे लगानी है। अब इसके फिटिंग तो इसमें कुछ भी नहीं होती है, बस एक बात का ध्यान रखना है क्योंकि सूट के जो चाक होते हैं बारह या तेरह इंच में नीचे रखे जाते हैं, पर जो हम समीज़ इसकी बनाएंगे तो हमें वो कम रखने हैं। तो दस इंच में मैं ये रख रही हूँ ताकि हमारा जो आ, सूट के जो है वो दिखे ना, तो ये ऊपर ही होते हैं। तो देखिए दस इंच मैंने इस तरह से ले लिया, हल्का सा फिटिंग का जो है निशान दिया है। दस इंच का इस तरफ भी सेम हमने ऐसे ही लेना है। बस सिंपल देखिए अब इसमें हम सिलाइयाँ फिटिंग की ऐसे लगाएंगे और यहाँ से फिर हम देखिए बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। यहाँ से भी थोड़ा सा हमने इसको ऐसे फोल्ड करना है।
और गले में और आर्म होल में कोई भी एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लाए, लगाएँगे क्योंकि स्ट्रेचेबल फैब्रिक है। तो इस तरह से आसानी से देखिए इसी तरह से ये मुड़ जाता है और बहुत ही अच्छा ये आता है। सेम ऐसे ही आर्म होल में भी हमने करना है। चलिए अब आपको मैं मशीन में सिल के दिखाती हूँ। सबसे पहले देखिए तीरे की सिलाई हमने लगा लेनी है सिंपल। अब हम फिटिंग की जो हमने सिलाई लगाई थी उसमें सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से देखिए फिर से इसको हम पक्का कर लेंगे ऊपर की तरफ को। तो दोनों साइड जो है फिटिंग की सिलाइयाँ लगा लेनी है। उसके बाद देखिए गले का हमने इस तरह से फोल्ड करना है। यहाँ पे बस आप इसी तरह से फोल्ड करके सिलाई लगाते जाइए, खींचने की आपको ज़रूरत नहीं है। और स्ट्रेचेबल ये फैब्रिक है तो आसानी से जो है आपकी ये सिलाई लग जाएगी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो हेल्पफुल लगेगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और देखिए इस तरह से हमने इसमें सिलाई लगा ली। तो पूरा नेक में इसके अराउंड आगे और पीछे दोनों में मैंने एक बार में ही सिलाई इसमें लग जाती है। अब इसी तरह से सेम आर्म होल में भी ऐसे ही हम सिलाई लगा सकेंगे। देखिए गले में एकदम से अच्छा सा हमारा गला बन चुका है। और अब आर्म होल में भी सेम ऐसे ही हमने सिलाई लगानी है। सिर्फ दस मिनट में जो है आपकी ये समीज़ जो है बन के तैयार हो जाती है। पुराने गर्म पजामा ही नहीं है, अगर आपके पास और भी इस तरह से लूज़ पजामा है तो आप उसकी जो है समीज़ ऐसे ही बना सकते हैं अगर आपको फिर से पजामा को रीयूज़ करना है तो। तो देखिए इसी तरह से आर्म होल में भी हमने ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए दोनों साइड मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमने इसके चाक में सिंपल ऐसे ही फोल्ड करना है। ये देखिए इस तरह से हमने इसके चाक में भी सिलाई लगा लेनी है। तो आप देख सकते हो ये चाक में भी मैंने सिलाई लगा ली। अब नीचे का जो है ऐसे ही हमने इसको भी फोल्ड कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी समीज़ बन के तैयार है और फिर से हमने पजामे को जो है रीयूज़ कर लिया। और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। And thank you.